रतलाम में फोर लेन पर एक कार ने मोटरसाइकिल को जबरदस्त टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जोरदार थी कि मोटरसाइकिल सवार 20 FEET दूर जाकर गिरा। यह घटना रतलाम से 13 किलोमीटर दूर फोर लेन पर नामली के पास पंचेड़ फंटे पर हुई है। पूरी घटना समीप स्थित पेट्रोल पंप के सीसीटीवी में कैद हुई। घटना में घायल मोटरसाइकिल सवार को आसपास के लोगों ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया। गंभीर हालत में घायल को इंदौर रेफर किया गया है। घटना रविवार रात की है। दिनेश खराड़ी सोलाना से अपने गांव बंदौड़ा जा रहा था। फोर लेन पर नामली के पंचेड़ फंटा पर वह ROAD CROSS करने लगा। उसी दौरान आ रही तेज रफ्तार कार ने उसे जोरदार टक्कर मार दी। वह उछलकर गिर पड़ा और घसीटता हुआ चला गया। पूरी घटना पेट्रोल पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। हादसे की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और फोर लेन पर दुर्घटनाग्रस्त वाहन को हटवा कर यातायात फिर शुरू करवाया एवं इस मामले में प्रकरण दर्ज कर जांच प्रारंभ कर दी है। महू नीमच फोर लेन पर दुर्घटनाओं के कई हॉटस्पॉट बन चुके हैं, जिसमें से नामली के पंचेड़ फंटा पर कई और घटनाएं हो चुकी हैं, जिसकी मुख्य वजह घुमावदार जगह पर क्रॉसिंग बना होना और दोनों लाइनों के बीच पर्याप्त जगह नहीं होना बताया जाता है।